फ्रेंड्स, आज हम बात कर रहे हैं suzlon energy की। suzlon energy के स्टॉक में हमें काफ़ी ज़्यादा गिरावट देखने को मिली, लेकिन दूसरी तरफ बाजार में शानदार तेजी थी। बजट के बाद में बाजार ने इसको बजट को welcome किया है। निफ्टी एनर्जी भी शानदार तेजी के साथ क्लोजिंग दिया है, लेकिन इसके बावजूद भी सुजलॉन में जो गिरावट है इसके पीछे है बहुत बड़ी वजह। जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। क्या इस बजट के बाद हमें ग्रीन एनर्जी के स्टॉक पिक कर लेने चाहिए जो फिलहाल बिल्कुल कौड़ियों के भाव में मिल रहे हैं? अगर आप suzlon energy और ऊर्जा ग्लोबल की बात करें तो दोनों की प्राइस बहुत ही कम है। आने वाले समय में ये डेफिनेटली मल्टी बैगर बन सकते हैं, क्योंकि सरकार ने एक बहुत बड़ा विजन पेश किया है ग्रीन एनर्जी के कारोबार को लेकर। सरकार की जो मंशा है बिल्कुल क्लियर है कि आने वाले 2030 तक 50% जितनी भी बिजली की खपत होगी वो ग्रीन एनर्जी के माध्यम से होगी, और इसके लिए जो दो मुख्य स्रोत है वो है विंड पावर और सोलर पावर। और सरकार ने अपनी तरफ से राहत के द्वार भी खोल दिए। पीएलआई स्कीम लगातार लॉन्च हो रही है और आने वाले समय ये शेयर तेजी के साथ आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन फिलहाल तो ऊर्जा ग्लोबल में लगातार लोअर सर्किट लग रहे हैं, लोगों को समझ में नहीं आ रहा कि क्या किया जाए। फ्रेंड्स, बहुत जल्द यहाँ पर भी सर्किट खुलने की संभावना बन जाएगी। और दूसरी तरफ suzlon energy में क्या ये मौका है एंट्री करने का, क्या इस समय इन्वेस्टमेंट हमें करना चाहिए? लेकिन फ्रेंड उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले आज के सुजलॉन के कारोबार को डिस्कस कर लेते हैं। स्टॉक ओपन हुआ 12.50 पर, यही दिन भर की आई थी यानी 12.50 की, लो 11.80 का है और एंड में 11.90 पर करीब 3.25% की गिरावट के साथ में क्लोजिंग दी है। यहाँ पे अगर हम सेंसेक्स को देखें तो 59,558 पर आ चुका है, जहाँ पे 695% की शानदार तेजी देखने को मिली। करीब 1.18% सेंसेक्स आज ऊपर था। और सबसे अच्छी बात यह है कि सेंसेक्स फिर से 60,000 के आसपास पहुंच चुका है। यहाँ पे निफ्टी एनर्जी में भी आज बहुत ही अच्छी तेजी देखने को मिली, करीब 24,998 पर आ चुका है निफ्टी एनर्जी, 110 पॉइंट अप पर था, करीब 0.44% की तेजी देखने को मिली। अगर बात करें इसके वॉल्यूम की तो बीएसई में two crore forty five lakh thirty two thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने one crore twenty seven lakh ninety one thousand की डिलीवरी उठाई गई और डिलीवरी का percentage fifty two point one four percent है। तो डिलीवरी का परसेंटेज बहुत ही अच्छा है, 50% से ऊपर डिलीवरी बेस काम हुआ है। इसका मतलब लोगों का अच्छा खासा खरीदारी हो रही है स्टॉक के ऊपर। बात करें अगर एनएससी की तो six crore seventy two lakh forty three thousand का वॉल्यूम हुआ, सामने three crore thirty four lakh eighty nine thousand की डिलीवरी उठाई गई और डिलीवरी का percentage forty nine point eight zero percent. तो दोनों एक्सचेंज में करीब 50% के आसपास डिलीवरी बेस काम हुआ है, जो एक बात का इशारा है कि यहाँ पे लोग अच्छी खासी खरीदारी कर रहे हैं।
इसके वॉल्यूम को अगर एनालिस करें तो पिछले एक महीने पहले इसका 19 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 14 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था, कल इसका 29 करोड़ रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ था, आज 9 करोड़ का वॉल्यूम है। तो वॉल्यूम में काफ़ी ज़्यादा कमी है। सबसे बड़ी बात है कि ये गिरावट क्यों हुई, जबकि बाजार में एक तरफा तेजी थी, कल अनाउंसमेंट भी अच्छी हुई, इसके बावजूद भी आज जो इसमें गिरावट हुई इसके पीछे वजह है किसी बड़े फंड हाउस की बड़ी बिकवाली। आज जो बड़े फंड हाउस ने लगातार अपना माल बेचा है, इसकी वजह से आज दबाव बना रहा पूरे दिन स्टॉक में। अगर हम बड़ी जो डील हुई उसको देखें एक बार, तो फ्रेंड्स जो शुरुआत हुई थी वो दस बजकर तीस मिनट पर ट्वेल्व रुपीज़ की प्राइस थी। यहाँ पे करीब थर्टीन लाख नाइन थाउजेंड शेयरों की एक बड़ी डील हुई और इस डील के माध्यम से माल बेचा गया और जिस वजह से इसकी प्राइस लगातार गिरती गई, जहाँ पे ट्वेल्व पॉइंट जीरो फाइव की प्राइस थी वो इलेवन पॉइंट नाइन जीरो तक पहुँच गई। तो यहाँ पे इस डील ने मामला बिगाड़ा। उसके बाद जो वापस बड़ी डील हुई वो थी ग्यारह बजे के आसपास, जहाँ पे इलेवन पॉइंट नाइन जीरो की प्राइस थी, करीब ten lakh fifty eight thousand शेयरों की एक डील हुई बड़ी, और जहाँ पे प्राइस चल रही थी इलेवन पॉइंट नाइन फाइव की, वो गिर के इलेवन पॉइंट नाइन जीरो पे आ गई। उसके बाद जो बड़ी डील हुई वो हुई ग्यारह बजकर उनपचास मिनट पर इलेवन पॉइंट नाइन फाइव की प्राइस से करीब sixteen lakh eighty five thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई, जहाँ पे ट्वेल्व रुपीज़ की प्राइस चल रही थी वो गिर के हो गई इलेवन पॉइंट नाइन फाइव। उसके बाद जो डील हुई वो हुई फिर तीन बजकर पंद्रह मिनट पर इलेवन पॉइंट नाइन फाइव की price ten lakh ninety eight thousand शेयरों की एक बड़ी डील हुई और यहाँ पर जो प्राइस थी वो गिर के इलेवन पॉइंट नाइन जीरो पे आ गई। तो ये दबाव बनने की वजह यही है कि बड़े फंड हाउस ने लगातार माल बेचा है और इस वजह से आज तेजी बन नहीं पाई, वरना रिटेल इन्वेस्टर ने काफ़ी अच्छी खरीदारी भी की है। अब जो सबसे बड़ी जो अनाउंसमेंट है वो है सरकार की तरफ से। सरकार ने अपनी तरफ से पीएलआई स्कीम में और आगे अमाउंट की घोषणा कर दी है। लगातार पीएलआई स्कीम सरकार लॉन्च कर रही है और इस पीएलआई स्कीम के माध्यम से ग्रीन एनर्जी को बहुत ज़्यादा प्रमोट कर रहे हैं। अब काफ़ी लोग कहते हैं कि जो कल जो अनाउंसमेंट हुई ये सिर्फ सोलर पावर के लिए, तो यहाँ पे सरकार की तरफ से विंड पावर और सोलर पावर दोनों को ही प्रमोट किया जा रहा है पीएलआई स्कीम के तहत। यहाँ पे ज़रूर सरकार ने अपने बजट में ये कहा है कि वो सोलर मॉड्यूल के लिए ये एलोकेशन इन पैसों का कर रहे हैं, लेकिन हकीकत में पीएलआई स्कीम में सबको बेनिफिट मिलने वाला है। सरकार ऑलरेडी पहले से पीएलआई स्कीम चला रही है, उसमें भी बहुत सारा फंड मिलने वाला है। इसका बेनिफिट सारे के सारे ग्रीन एनर्जी के शेयरों को मिलेगा, जिसमें विंड पावर भी है, सोलर पावर भी है। तो ये लगातार सरकार ने अपनी तरफ से जो टारगेट सेट किया कि 2030 तक सारे के सारे बिजली की खपत ग्रीन एनर्जी के माध्यम से होगी, तो ऐसे में विंड पावर और सोलर पावर दोनों को ही आगे प्रमोट किया जाएगा। तो ये 19,500 करोड़ रुपीज़ की जो एडिशनल अमाउंट जोड़ी गई है, इससे पहले ऑलरेडी पीएलआई स्कीम के लिए बहुत सारे फंड सरकार ने अप्रूव किया हुआ है, वो इनको मिल रहा है, उसका फ़ायदा मिल रहा है विंड पावर के कंपनियों को भी, कोई चिंता की बात नहीं है। इस बार ये जो एडिशनल अमाउंट दी जा रही है, इसकी वजह से जो सबसे बड़ी इनकी प्रॉब्लम है वो है स्टोरेज की। तो इसके लिए स्टोरेज सिस्टम को मजबूत किया जाएगा, चाहे वो सोलर एनर्जी हो या ग्रीन एनर्जी, उसको स्टोरेज करना बहुत मुश्किल है और इसीलिए इसके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाएगा। बैटरी की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है उसको सुधारा जाएगा। और ये सारा का सारा जो सिस्टम है, जैसे इलेक्ट्रिक मोबिलिटी और साथ में डाटा सेंटर्स बनाने के लिए, ग्रिड कनेक्टेड के लिए, एनर्जी को अच्छे से आगे से आगे ट्रांसपोर्टेशन करने के लिए उसमें पैसे खर्च किए जाएंगे। तो उसमें दोनों सेक्टर को ये बेनिफिट मिलने वाला है, कोई चिंता की बात नहीं है। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात यह है कि सरकार ने अपनी तरफ से ये निर्णय तो ले लिया है कि ग्रीन एनर्जी को सपोर्ट किया जाएगा और इसका फ़ायदा इस सेक्टर के स्टॉक को सबको मिलने वाला है और इसीलिए ये दोनों शेयर तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। फिलहाल कि सुजलॉन में गिरावट की वजह कि बड़े फंड हाउस ने काफ़ी ज़्यादा आज अपने शेयरों को बेचा है और इस वजह से दबाव बना रहा, लेकिन ओवरऑल बहुत जल्द यहाँ पे बड़ी तेज़ी बन सकती है। तो ये मौका है जब गिरावट में आपको suzlon energy खरीद लेना चाहिए, ये आने वाले समय में आपको मालामाल कर देगा, क्योंकि विंड पावर का इनको बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस है, इस सेक्टर में प्रचुर संभावना है और ये बहुत पुरानी कंपनी है और इस शेयर की प्राइस एक समय 400 के आसपास थी। जिस तरह से कंपनी ने अपना शानदार रिजल्ट पेश किया क्वार्टर थ्री का, उससे एक बात समझ में आ रही है कि कंपनी बिल्कुल पटरी पे है। आने वाले समय यहाँ पे कुछ बड़ा पॉजिटिव होता हुआ दिखाई दे सकता है, तो निवेश बिल्कुल करके रखें, ये स्टॉक आपको मालामाल कर सकता है। अब चलेंगे ऊर्जा ग्लोबल की तरफ। तो स्टॉक 18.25 पर आ चुका है, 5% का लोअर सर्किट लगा, यहाँ पे हमें कोई अपडाउन देखने को नहीं मिला। लेकिन कुछ पॉजिटिव बात यह है कि कुछ वॉल्यूम में बढ़ोतरी होनी शुरू हो गई है। पिछले एक महीने पहले इसका 47 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम था, वन वीक पहले 40 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम था, लेकिन कल 10 लाख का ही वॉल्यूम था, आज 15 लाख रुपीज़ का वॉल्यूम हुआ है। तो वॉल्यूम में कुछ बढ़ोतरी है जो इशारा है कि जल्द यहाँ पे सर्किट खुल सकता है और सर्किट अब खुलना भी चाहिए, क्योंकि स्टॉक 33 तक आई तक गया था, अभी 18 तक आ चुका है, लगभग आधे के आसपास आ चुका है। सर्किट खुलने की पूरी संभावना होती है, कभी भी जब कभी भी लंबे लोअर सर्किट लगते 50% प्राइस आने पे तो सर्किट खुलते ही है, तो सर्किट खुलने की संभावना बन चुकी है, बहुत जल्द यहाँ पे सर्किट खुलेंगे। लेकिन एक पॉजिटिव ट्रिगर का इंतजार है, जैसा आज मिला है टीटीएमएल को। टीटीएमएल भी लगातार गिरते हुए आधी कीमत पे आ गया था, यानी आप देख लो तो 300 के आसपास उसकी प्राइस थी, वो 140 के आसपास आ गई थी। लेकिन इतनी गिरावट के बाद आज अनाउंसमेंट जो टाटा की तरफ से हुई उसने पूरा माहौल चेंज कर दिया। जो टाटा ने अपनी तरफ से सरकार को इक्विटी पेश की थी वो उन्होंने वो निर्णय वापस ले लिया, तो वहाँ पे लगातार अपर सर्किट लगने लगे। तो ऐसे ही कुछ पॉजिटिव अनाउंसमेंट अगर होएगी ऊर्जा ग्लोबल की तरफ से तो तुरंत यहाँ पे अपर सर्किट का दौर शुरू हो जाएगा और फिर लगातार अपर सर्किट लगेंगे। तो चिंता की बात नहीं है, जिसका भी लॉन्ग टर्म का नजरिया वो बने रहे। ये लंबी रेस का घोड़ा है, क्योंकि जिस तरह से कंपनी इलेक्ट्रिक व्हीकल का कारोबार शुरू कर चुकी है, सोलर रूफटॉप का अच्छा खासा इनका कामकाज है और स्ट्रीट लाइट में इंडिया में इनका बहुत बड़ा नाम है, साथ में कंपनी ईवी बैटरी भी बनाती है। तो ऐसे में यहाँ पे तेज़ी की संभावना तो बनेगी। ये छोटी कंपनी आगे जाके बहुत बड़ी कंपनी बन सकती है, क्योंकि इस सेक्टर में गवर्नमेंट की बहुत ज़्यादा मदद मिल रही है। तो निवेश बनाए रखें, कोई चिंता की बात नहीं। लॉन्ग टर्म का नजरिया रखें, शॉर्ट टर्म वाले समय समय पर प्रॉफिट बुक करते रहे। मैं हर बार कहता हूँ सबसे बड़ी गलती आपकी यही होती है कि लगातार स्टॉक बहुत तेज़ी से आगे बढ़ता है। ऊर्जा ग्लोबल छः रुपये के आसपास की खरीदारी थी, इतना तेज़ी से आगे बढ़ा, मैंने लगातार आपको बोला प्रॉफिट बुक कर लो। काफ़ी लोग नहीं करते और बाद में पछताते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है अगर आपका शॉर्ट टर्म मीडियम का नजरिया हो तो जैसे ही आपकी जब आपकी अमाउंट दुगना तिगुना हो जाती है आप तुरंत उसमें से निकल जाए तो आप सेफ साइड रह सकते हैं। टी टी एम एल में भी वही हुआ, मैंने लगातार बोला, मैंने टी टी एम एल लोगों को खरीदारी की सलाह दी थी जब उसकी प्राइस चार पाँच रुपये के आसपास थी, अब वो लगातार बढ़ते गया। मैंने दो सौ रुपये के आसपास से लगातार बोला कि इसमें प्रॉफिट बुक कर लो, प्रॉफिट बुक कर लो, काफ़ी लोग नहीं किए तो बाद में फंस गए। तो ये ज़रूरी है कि आप प्रॉफिट बुक कर लें, निचले लेवल से खरीदारी का मौका मिल जाता है। कोई भी स्टॉक लगातार एक तरफा नहीं दौड़ते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंस एडवाइजर से एक बार ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.